नमस्कार, आप देख रहे हैं HR News. आज एक बार फिर हम बैठे हैं सहकारिता विभाग में हुए घोटाले को लेकर के, और हमारे साथ है प्रवीण राव उर्फ बोबी जी, साथ में केशव चौधरी है और पूर्व पार्षद विनय यादव जी है। क्योंकि नगर परिषद को लेकर भी विजिलेंस की जांच शुरुआत हो गई है, आदेश उसके हो गए हैं, उस पर किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि पूर्व पार्षद रहे हैं तो उस पर भी चर्चा करेंगे। पहले बोबी राव से जो अपडेट ले लेते हैं, सहकारिता विभाग में क्या अपडेट है, क्योंकि 16 तारीख को प्रधानमंत्री जी एम्स का शिलान्यास करने आ रहे हैं, तो जाहिर है व्यस्त है, तमाम चीजें हैं, शहर में रौनक है और पिछले कई दिनों से राजनीति गरमाई हुई है, कई नेताओं के जन्मदिन थे और अभी भी कहें कि कई नेता पार्टियां ज्वाइन कर रहे हैं, लेकिन उस मुद्दे से हट करके हम सहकारिता विभाग का मुद्दा नहीं छोड़ सकते, क्योंकि उसमें एक बड़ा घोटाला है, उसी पे अपडेट लेंगे और लगातार हम आपको दिखाएंगे एम्स उद्घाटन को लेकर के क्या तैयारी है, उस पर भी अपडेट देने की कोशिश करेंगे। लेकिन पहले सहकारिता विभाग पे प्रवीण राव जी से जान लेते हैं, जो पूरे इस मामले के सूत्रधार है कि उन्होंने इस चीज की शिकायत की थी और उसके बाद एसीबी की जांच शुरू हुई। क्या अपडेट है प्रवीण जी?
MOHANLAL जी नमस्कार। MOHANLAL जी, आईसीडीपी घोटाले में दो अफसरों की गिरफ्तारी और हुई है। एक अपने सोनीपत के अपने एआरसीएस है श्री नरेंद्र कुमार जी, और एक हिसार से हैं संदीप खड़कड़ जी। तो वहां भी जब छापा मारा गया, डॉक्यूमेंट्स उठाए, तो वहां भी करोड़ों रुपए का हेर फेर और ये ही कि भाई पैसे अपने खाते में लिए गए हैं, रिश्वत दी गई है। तो दो और गिरफ्तारियां हुई हैं अभी। और जो इनके अभी आईसीडीपी के जो कोऑर्डिनेटर थे मिस्टर नरेश गोयल, उनसे अभी पूछताछ चल रही है सारी।
नहीं, मैं ये जानना चाह रहा हूं, ये आईसीडीपी का पूरा रोल क्या होता है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को समझ में आ जाए, किसानों के लिए किस तरीके से काम करती है, क्योंकि आप इस मामले में बहुत भीतर तक चले गए तो आपको पूरी इसकी जानकारी भी है कि आईसीडीपी काम क्या करता है, किस तरह की योजनाएं आती है, क्या किसानों के लिए करती है, किस तरीके से करती है, थोड़ा ब्रीफ कर दे।
अब इनको आमने सामने। MOHANLAL जी, पहले क्या था कि कृषि मंत्रालय से एक ग्रांट आती थी सहकारिता विभाग में कि भाई किसी को कुछ काम करवाना है तो उसमें थोड़ा बहुत पैसा आता था। ये 2015 के बाद मोदी जी ने शुरू किया था कि किसानों को, बेरोजगारों को, इनको direct money transfer central government से सीधा जिले में जाएगा। स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी पैसा स्टेट गवर्नमेंट नहीं जाएगा, जिले में जाएगा, पैक्स में जाएगा सीधा पैसा। और इसके लिए प्लानिंग कमीशन में इनने अपना क्या कहते हैं इसको, <clears throat> इसके अंदर इसका बजट भी रखा। राव इंद्रजीत सिंह जी ने, मोदी जी ने डायरेक्ट, अब HARYANA वासियों के लिए, चूंकि HARYANA से केंद्र में दो मंत्री हैं, गुज्जर जी और इंद्रजीत सिंह जी, इनने अपने HARYANA में दिलवाने का भरसक प्रयास किया और पैसा पहुंचवाया। अब राव साहब ने rewari जिले के लिए ये 23.5 करोड़ रुपए करीब भिजवाए थे।
अब इसमें क्या था कि गांव के जो बेरोजगार युवक हैं या कोई व्यक्ति काम करना चाहता है तो कोई अपने 4-5 आदमी मिलके अपनी सोसाइटी बना लो। आपको कोई भी काम करना है, बढ़ई का काम करना है, दरवाजे खिड़की बनाने हैं, या कोई लोहे का फैब्रिकेशन का काम करना है, किसी प्रकार का कोई काम भी, कृषि का कोई काम करना है, तो ऐसे 5-6 लोग मिलके सोसाइटी बना के उसमें अपना आप अप्लाई करो। और इसके अंदर MOHANLAL जी सबसे बड़ी बात यह थी कि पैसा दिया जा रहा था 6 से 7 साल के लिए, और वो पैसा बगैर ब्याज का था कि अगर आपने सपोज करो लाख रुपए लिया तो आपको लाख रुपए 7 साल में किस्तों में वापस करने थे और उसमें कोई ब्याज नहीं लगना था। तो इस प्रकार से पैसा दिया था। अब इससे क्या होता कि जिले के अंदर हजारों रोजगार, जो बेरोजगार हमारे भाई घूम रहे हैं, बच्चे घूम रहे हैं, उनको रोजगार मिलता।
यानी कि ग्रामीण अंचल के बच्चे बना सकते थे, ले सकते थे।
अब ये जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, ग्रामीण अंचल के बच्चे।
तो किसानों के साथ बड़ा धोखा हो गया उनके बच्चों के साथ।
अजी धोखा क्या, अब ये देखो कि अब ये स्कीम आई थी 2020 ये 18 के अंदर rewari में इंप्लीमेंट होने के लिए, 2022 तक खत्म होनी थी। अब 4 साल के अंदर अगर ये 23 करोड़ रुपए सही लगता तो आज हजारों बच्चों को हमारे इस जिले से नौकरियां मिल जाती। अब इन मंत्री जी महाशय जी ने अपने क्या कहते हैं कि शौक में विभूत होके एक महिला के चक्कर में पड़ के सारे जिले का ही नहीं पूरे HARYANA का, पूरे प्रदेश का बंटाधार कर दिया। अब जो ये हजारों नौकरियां मिलती है और हजारों बेरोजगार थे, उनका भविष्य अंधकार में कर दिया। और जब इतना बड़ा घोटाला हो गया है तो आगे अब पता नहीं ये स्कीम आएगी भी।
नहीं, मैं पूछा पूरे HARYANA में कितना पैसा आया है? ये
जब MOHANLAL जी 185 करोड़ का घोटाला हो गया आपके सामने है, तो अब कितना पैसा है? 500-600 करोड़ रुपए आया था पूरे HARYANA में।
600 करोड़ आया। क्या योजना के बारे में बता नहीं पाए लोगों को या प्रचार नहीं किया? जैसे मोदी जी हर योजना का प्रचार करते हैं, या जानकारी नहीं दी गई कि आईसीडीपी के अंदर क्या क्या स्कीम है, किस तरीके से ग्रामीण अंचल के, तो नहीं लगता पूरे योजना को ही एक तरीके से पलीता लगा दिया गया।
मोदी नहीं नहीं नहीं, योजना का पूरा प्रचार हुआ था, पूरा प्रसार हुआ था, सब कुछ हुआ था, मगर इनने क्या किया, मंत्री जी ने अपने फर्जी आदमियों से, ये धर्मवीर उनका पीए है, कई फर्जी, एक वो प्राणपुरा का आदमी था पकड़ा गया विजय कुमार, उसने फर्जी सोसाइटी बनाई, अपने भाई के नाम लोन ले लिया, अपनी बीवी के नाम ले लिया। अब इनने अपने आदमियों से मिलके सारे फर्जी लोन दिलवा दिए और ये अफसर सारे मिली भगत थी, अफसर लोग पैसा खा गए। क्योंकि इसमें एक प्रोविजन और था कि इसमें स्टेट गवर्नमेंट का कोई ऑडिट नहीं था। तुम्हारे पास सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम का पैसा आया और उस स्कीम का हिसाब किताब डायरेक्ट तुम सेंट्रल गवर्नमेंट को भेज दोगे। अब उसकी मॉनिटरिंग करनी थी मंत्री जी को, मंत्री जी के जिले के अधिकारियों को। अब इनने मंत्री जी ने अपनी साठगांठ करके एक वो जो सूत्रधार थी अनु कोशिश, अब उनको ये कैथल से rewari लिया है 2019 में, और कैथल से rewari लाके अब वो मंत्रालय तो अनु कोशिश चला रही थी। अब मंत्री जी अपने घर में बैठ गए, मंत्री जी ने अपनी दोस्ती निभाई उनसे कि जी तुम मंत्रालय चलाओ, मैं घर बैठता हूँ। अब अन्नू कोशिश ने जो ये हजारों बच्चे थे जिनका भविष्य था, ये बर्बाद कर दिया। अब ये तो जिले के, हमारे गांव के, गांव ग्रामीण अंचल के बच्चों को या ग्रामीण अंचल के लोगों को चाहिए, विशेष तौर पर बावल कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों को, कि बनवारी लाल अगर किसी गांव में जाता है, सवाल पूछे उससे कि भाई तूने ये हजारों बच्चों का, तुमने हमसे क्या दुश्मनी निकाली, हमने तो तेरे को वोट देके पहुंचाया था, तुमने ये दुश्मनी हमसे क्यों निकाली। अब ये सामने हजारों बच्चों का पैसा था, भविष्य था, अब ये अंधकार में कर दिया सबको, एक छोटे से मतलब कि अपने महिला से मित्रता निभाने के चक्कर में सिर्फ।
तो फिर नहीं, इस पे तो संज्ञान लेना चाहिए भाई, योजनाएं किस तरीके से भट्टे में बैठा दी। अगर ये मान लो तमाम लोगों तक पहुंचती, कितने लोग खुशहाल होते। ये तो आने वाले दिनों में ग्राम पंचायतों में या और लोग या ये शहर के लोग भी ले सकते थे ग्रुप बनाकर।
नहीं, शहर के लोग नहीं ले सकते, ये शहर के लोग के लिए नहीं, ग्रामीण अंचल।
ग्रामीण अंचल में तो फिर कुछ ना कुछ विकास होता ना, गांव के बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं तो उनके लिए तो कहीं ना कहीं नुकसानदायक हो गया।
तो MOHANLAL जी, मैं तो पिछले 2.5 साल से ही ये बोल रहा हूँ कि 24 करोड़ रुपए आए थे, 24, और विशेष बात यह है कि पूरे जिले के अंदर 24 पैक्स है। अगर 24 पैक्स थी तो हर एक पैक्स के अंदर 1-1 करोड़ रुपया जाना था। अब जब इतना पैसा आया था, कितना विकास होता।
हाँ,
हमारे जिले का एक सीधा पैसा आया था 24 करोड़ से, तो बहुत भारी विकास होता, बेरोजगारी खत्म होती, बच्चों को रोजगार मिलता। सरकार ने तो वाहवाही वाला काम किया था, मगर ये कुछ चंद खिलाड़ी दे रहे हैं।
ये आपने बड़े विस्तार से समझा, लेकिन सवाल ये है ना भाई, मंत्री जी को भी इस चीज का जवाब देना चाहिए, क्योंकि मेरे साथ और भी लोग जुड़े हुए हैं। फिर उनको ये पूरा वाक्य जो घटनाक्रम आरोप लग रहे हैं कि किस तरीके से आप उसके चौकीदार थे और इतना बड़ा खेल हो गया, तो उस पर जवाब आपको लगता है देंगे बनवारी लाल जी या फिर गोलमोल ही रहेगा?
मंत्री जी का तो 2.5-3 साल से एक ही जवाब है, आप कोई बात पूछो कहते हैं मेरे संज्ञान में नहीं है। भाई वो अपनी अन्नू कोशिश से दोस्ती निभाने में इतने मशगूल थे तो उनके संज्ञान में कैसे आएगा? आप मुझे बात बताएं, उनकी महिला मित्र थी, अब वो कैसे संज्ञान में, और फिर वो अन्नू कोशिश के खिलाफ कैसे बोल जाएंगे? अब आप ये देखो कि
तो चुप्पी साधने से हल हो जाएगा?
अजी चुप्पी तो ये
फिर तो हर मंत्री चुप्पी साध लेगा, आने वाले दिनों में कभी किसी सवाल का जवाब ही नहीं मिलेगा। आपसे कोई भी सवाल करो भाई, बेवकूफ बन जाओ, फिर तो जवाब ही मत दो।
MOHANLAL जी, मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने जिले वासियों को ये बताना चाहूंगा कि बनवारी लाल जी का एक यहाँ rewari में सेक्टर 3 में लॉर्ड शिवा सोसाइटी है, उसके अंदर बेनामी नाम से 3 फ्लैट है।
गढ़ी मोहल्ली रोड पे जैसे ही आप चलेंगे, राजेश पायलट चौक से चंद कदम चलेंगे तो एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जिसमें बनवारी लाल जी का अपना पूरा पैसा लगा हुआ है। बनवारी लाल जी नीमराना के अंदर एक बड़ा मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बना रहे हैं। बनवारी लाल जी की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है पुणे के अंदर, उसके अंदर उनकी हिस्सेदारी है। अब बेटे की है, घरवाली की है, कितने शेयर है, ये तो अब ये भी जांच का विषय है, जांच करनी होगी।
ये आप ऑथेंटिक बातें कर रहे हैं, आप कर रहे हैं, ये हमें नहीं पता क्या कुछ है।
बनवारी लाल जी, मैं ये ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ। अब जो बेनामी प्रॉपर्टी है, अब वो बेनामी एक्ट भी सरकार का आया हुआ है। अब ये तो सरकार इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कार्रवाई करेगा ना। अब मैं तो प्रॉपर्टी चिन्हित करके बता सकता हूँ कि भाई ये अब आप
तो ये मंत्री रहते हुए तो जांच नहीं होगी, क्योंकि जाहिर है ऊपर मामला जाएगा तो गंगा जी नहा जाएंगे, शायद हो सकता है, मुझे तो लगता है 24 में उनको प्रमोशन मिल जाए,
MOHANLAL जी प्रमोशन बनवारी लाल को rewari, क्या नाम है आपके, rewari जिले के बावल कॉन्स्टिट्यूंसी से टिकट ही नहीं मिलेगी। प्रमोशन तो बहुत दूर की बात है।
लोकसभा की दे देंगे।
है जी
प्रमोशन का मतलब तो लोकसभा है ना,
नहीं, क्या बात कर रहे हो? उनको तो एक अभी अगर पंचायत के इलेक्शन भी पार्टी टिकट पे हो तो उनको तो पंच की टिकट भी नहीं देंगे पार्टी।
क्योंकि लेकिन जो देखे चीज सामने आ रही है उससे तो ये लगता है जितना बड़ा यानी कि घोटाला उतना बड़ा इनाम।
नहीं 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 जी, अब जो बनवारी लाल जी के कारनामे हैं, धीरे धीरे मेरे से भी लोग संपर्क में हैं, हम गांव गांव तक मेरे साथी लोग हैं, हम सब लोग पहुंचा रहे हैं। अब गांव का हम गांव
तो एम्स उद्घाटन पर गूंज सुनाई देगी, मान रहे हो आप ये? क्योंकि कल आपके सांसद महोदय से भी बधाई देने गए हैं जन्मदिन पर।
बिल्कुल गुण सुनाई देंगे। अब कोई बेशरम हो जाए, अगर आप और हमारे घर कोई घुस जाए तो हम उसको मना थोड़ी करेंगे, बेशरम होके पहुंच गए।
राव साहब मुस्कुरा रहे, कैसी बात कर रहे हैं आप, फूल का गुच्छा दे रहे हैं।
भाई राव साहब तो मुस्कुरा ये रहे थे, देखो एक ये भ्रष्ट आदमी आ गया। भाई मुंह पे नहीं कह सकते, मगर मुस्कुराहट के भी तो मायने होते हैं। वह हजारों की संख्या में लोग,
केशव जी मुस्कुरा रहे हैं। केशव जी लगातार आप बड़े हो, आपको कोई धमकी धमकी तो नहीं मिल रही?
हजारों
अरे MOHANLAL जी, मैं धमकियों से घबराने वाला आदमी नहीं हूँ।
देख लेना, पीतल लगी लेना आपको अहिरवाल के अंदर, जरा सोच समझ के बोलिए आप।
अरे नहीं नहीं MOHANLAL जी।
हजारों लोग कल वहां पे थे, नेताजी के वहां पे थे जन्मदिन पे। तो इन महाशय जी की सुबह तो हिम्मत ही नहीं पड़ी, 5-10 मिनट रुके वापस चले गए। अब लोगों को कहाँ जवाब दे, मुंह छुपाते हुए घूम रहे थे। मगर इन जो ये लोग जो ये इस प्रकार के, मैं तो ये कहूंगा कि ये तो डकैती डाली है इनने पूरे अपने दक्षिण दो rewari जिले में दो डकैत हुए हैं जिनने
नहीं, सवाल ये ना, बच्चों के भविष्य से खेला गया। वो सोसाइटी बनाते कुछ और करते तो उनको लोन मिलता, उनका भविष्य सुधरता, रोजगार करते। ये एक बड़ा कहीं ना कहीं इलाके के लोगों का नुकसान है। क्या पूरे HARYANA में अगर इस तरीके की बात है, भाई नहीं किया गया, उनको लोन नहीं दिया गया, सोसाइटी ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं बनी, तो हजारों लोगों के साथ नुकसान है। केशव जी
जी MOHANLAL जी।
सुन लिया आपने बॉबी राव जी को, क्या नहीं लगता इलाके के साथ खिलवाड़ हो गया ये? भाई इतना पैसा आने के बावजूद नहीं हुआ इलाज।
MOHANLAL जी, मुझे लगता है कि अभी 16 तारीख को प्राइम मिनिस्टर का, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री का rewari दौरा है, और मुझे जहां तक लगता है कि बॉबी जी ने भी राव इंद्रजीत सिंह के संज्ञान में मामला ला दिया होगा, मुझे लगता है। बाकी तो बॉबी जी इसको बेहतर बता पाएंगे। और मुझे उसके बाद में भी कहने का कोई दो राय नहीं है कि मुझे लगता है कि उसके बाद में 16 तारीख बाद में, क्योंकि मैंने पहले भी आपके चैनल के माध्यम से कहा था कि डॉक्टर बनवारी लाल जी को टिकट दिलाने में या मंत्री बनाने में हमारे यहाँ के जो जनप्रतिनिधि है राव इंद्रजीत सिंह का बहुत बड़ा हाथ है। इस बात में कोई दो राय भी नहीं है, वो भी इस बात को जानते हैं। और जैसे ही मेरे लगता है कि एम्स का उद्घाटन हो जाएगा, प्राइम मिनिस्टर जी जब उद्घाटन करके यहाँ से चले जाएंगे, तो डॉक्टर बनवारी लाल जी पे मामला और ये गर्माएगा, क्योंकि जीरो टॉलरेंस में चलने वाले भ्रष्टाचार को बिल्कुल ही, भ्रष्टाचारी को अपने 500 का दूरी पर रखने वाले राव इंद्रजीत सिंह जी उस पर 100% संज्ञान लेंगे अगर उनकी नॉलेज में मामला आ गया होगा तो। क्योंकि राव साहब कभी भी ये नहीं चाहते कि मेरे साथ कभी भी किसी के भी भ्रष्टाचारी मेरे साथ जुड़ा हो या मेरे साथ उसका नाम जुड़ा हो। मुझे लगता है 16 तारीख के बाद में ये मामला अभी और गरमाएगा और तूल पकड़ेगा, और उसमें जब राव साहब संज्ञान लेंगे तो 100% MOHANLAL जी उसमें हमारी HARYANA की सरकार को नंबर 2 पैसा केंद्र का है। देखिए इस बात के अंदर कोई दे रहा नहीं है, पैसा सारा केंद्र का है, और केंद्र का हमारे जनप्रतिनिधि हमारे राव इंद्रजीत सिंह कर रहे हैं। और जो हमारे युवाओं पर जो डकैती पड़ी है, वो ग्रामीण अंचल के जो बच्चे हैं जिनको ये 24 करोड़ रुपया मिलना था, वो ग्रामीण बच्चों के साथ ही एक उनके साथ खिलवाड़ हुआ है, मैं कहूंगा उनके भविष्य के साथ ही खिलवाड़ हुआ है। तो राव साहब इस मामले का संज्ञान लेंगे तो हो सकता है वो जवाब दे या ना दे, लेकिन डॉक्टर बनवारी लाल जी को, राव साहब को बिल्कुल साफ सुथरों में उनको जवाब देना पड़ेगा। अगर उनको जवाब उन्होंने नहीं दिया तो जहां तक समझता हूँ, देखिए चुनाव इलेक्शन बिल्कुल सर के ऊपर है इस समय। MOHANLAL जी, सरकार भी अपना हर कदम फूक के रख रही है, इस बार के अंदर भी कोई दो राय नहीं है। सरकार भी अपना एक एक कदम जो भी रखेगी जब तक उनको पुख्ता सबूत नहीं होंगे। अगर
सरकार को तो ये लगता है ना भाई एम्स का मुद्दा बहुत बड़ा, हम उद्घाटन शिलान्यास कर देंगे और इस घोटाले को लोग भूल जाएंगे, कितने करोड़ों का हुआ। नहीं लगता भाई इतना बड़ा घोटाला हुआ तो उसके दाग धुलने चाहिए, पीएम के कानों तक ये बात राव इंद्रजीत सिंह को पहुंचाना चाहिए, और राव तक ये मामला नहीं जा रहा हो, ये खबरें नहीं जा रहे हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। लगातार मामला मीडिया की सुर्खियां बना हुआ है।
मैं कह रहा हूँ ना MOHANLAL जी, उसके बारे में मेरे भाई वो भी राव बेहतर बता पाएंगे कि राव साहब के संज्ञान में मामला है या नहीं है। नंबर 2 अभी मैं कह रहा हूँ, अभी जो इलाके की इतनी बड़ी पुरानी मांग है हमारी 10 सालों से चल रही थी, अभी हो सकता है राव साहब को अगर ये चीज मालूम भी होगी तो अब हमारे यहाँ खुशी का एक तरह से माहौल है। देखिए मैं इसको दीपावली से बड़ा त्योहार कहूंगा कि एम्स हमारे rewari के अंदर आ रहा है, और नरेंद्र मोदी जी यशस्वी प्रधानमंत्री rewari.
खैर देखिए, इन लच्छेदार भाषणों में तो आप बड़े माहिर हैं, दीपावली हो जाएगी, पिलंग डाल के बाद बैठ जाइए खेतों के अंदर, इलाज अपना शुरू करा दीजिए।
MOHANLAL जी देखिए, नहीं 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 नहीं, देखिए MOHANLAL जी, देखिए मैं MOHANLAL जी, मैं MOHANLAL जी, मैं कोई लच्छेदार बातें नहीं कर रहा हूं।
अरे अभी बनने में यार, अभी गर्भ में पड़ा नहीं है, आप इतने बड़े सपने देख रहे हैं कि आईएएस मैंने बना दिया, अभी कब तक बन जाएगा, कोई गारंटी थोड़ा ही ना। अभी मेट्रो को लेकर के हुआ मचा देते हो, हमने ज्ञापन दे दिया, हमने मेट्रो आ जानी चाहिए।
मैं आपको नहीं, देखिए
अरे 10 साल के अंदर 15 में घोषणा हुई, अभी तो शिलान्यास हो रहा है 9 साल बाद, तो कब ये बनेगा, कब इसके कमरे बनेंगे, कब क्लासें लगेगी, कब फर्नीचर आएगा? बॉबी राव जी, ऐसा हो सकता है कि 3 दिन बन जाएगा, या फिर खेतों में खाद डाल के इलाज कराना शुरू कर दो अपना,
MOHANLAL जी 1230 करोड़ रुपया, देखिए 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 MOHANLAL जी,
MOHANLAL जी, एम्स 2 से 3 साल के अंदर बन के तैयार हो जाएगा, ये बात
बन जाएगा। मैं ये मना नहीं कर रहा नहीं बनेगा, लेकिन इतना उतावलापन, उसको रूप दे देना कि दीपावली, अरे दीपावली को बड़ा याद करते हो, दीपावली वाले दिन तो आप लोग घरों से बाहर निकलते नहीं हो, दीपावली में तो पटाखे बंद कर दिए जाते हैं पॉल्यूशन के सारे, जी पॉल्यूशन है पटाखे बैन कर दो।
सर 2 से 3 साल में एम्स बन के तैयार हो जाएगा।
हमारे साथ विनय जी हैं, क्योंकि आप लोगों ने जो मुद्दा उठा रखा है विजिलेंस वाला, जो नगर परिषद थे उस पर ही बात करेंगे।
2 से 3 साल।
विनय जी, सब दोनों को सुन लिया होगा, आपने पार्षद रहे हैं, क्या नगर परिषद में भी इसी तरीके से ग्रांटें आती है, इसी तरीके से जो पैसा आता है क्या उसका भी ऐसे ही भ्रष्टाचार होता है?
मोहन जी, भ्रष्टाचार लगातार पिछली सरकारों में भी हुए हैं, इस सरकार में भी हो रहे हैं, मगर इस सरकार में एक बहुत बड़ी खूबी है कि इनको भ्रष्टाचार केवल अपनी पार्टी के अलावा जो नेता है उनके दिखाई देते हैं। कितना भी बड़ा भ्रष्टाचारी हो, अगर वो पार्टी दूसरी में अगर वो छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में आ गया है तो उसके सारे भ्रष्टाचार खत्म हो जाते हैं, धुल जाते हैं उसके बाद। इसके ताजा तरीन उदाहरण आपने पीछे देखे होंगे, महाराष्ट्र के अंदर क्या हुआ, उत्तराखंड में क्या हुआ, अभी बिहार में ताजा तरीन क्या हुआ। अब खुद इनके पार्टी के जो बड़े स्तर के नेता हैं, जो बड़ी बड़ी रैलियां करते हैं, गृह मंत्री हैं, प्रधानमंत्री हैं और अन्य नेता हैं, वो बड़े बड़े घोटालों के आरोप लगाते हैं उन्हीं नेताओं पर, और कुछ दिन बाद उन्हीं नेताओं को वो अपनी पार्टी में लेने के बाद उन्हीं से गलबैया करते हैं। तो इसका मतलब सीधा सा है कि आप केवल इनका भ्रष्टाचार दूर करने का तरीका यह है कि आपने भ्रष्टाचार में जितना भी पैसा कमाया है, बहुत कमा लिया, उसमें से हमारा हिस्सा भी दे दीजिए, हमारे साथ आकर मिलिए, हमें हिसाब किताब दीजिए, आपका हिस्सा अपने आप रखिए, हमारा हिस्सा हमें दे दीजिए। क्योंकि अब आप, इन्होंने कहा एम्स एम्स एम्स, अरे एम्स के अंदर कौन सा ऐसा नेता है भाजपा का जो धरने पे बैठा, मुझे आप बताइए। इतने लंबे समय तक यहाँ की जनता एम्स के लिए धरने प्रदर्शन करती रही, सर्दियों में ठिठुरती रही, बरसात में बैठी रही। कौन सा ऐसा नेता था भारतीय जनता पार्टी का जो वहां जाकर एम्स के उन बैठने वाले लोगों के साथ वहां कंधे से कंधा मिलाकर बैठा हो? किसने उनको सुविधा दी है? किसने आश्वासन दिया कि आप धरने मत बैठिए, एम्स बन के रहेगा? खुद हमारे यहाँ के मुख्यमंत्री वो नकार चुके अपनी पुरानी स्टेटमेंट, अगर आप उनकी देखेंगे, बड़े बड़े नेता वो नकार चुके। अब जबरदस्ती हमारे से वो करवाई गई एम्स की घोषणा, और इतने लंबे समय से एम्स का निर्माण अगर करना चाहते हैं, इनकी मंशा होती तो करने थे। ये केवल अब चुनाव नजदीक आ गए हैं, जनता विरोध में बैठी थी तो इनको लग रहा है जनता को मनाने के लिए कुछ ना कुछ तो इनको एक लॉलीपॉप देना पड़ेगा। तो उस लॉलीपॉप को देने के लिए एम्स के मुद्दे पर ध्यान लोगों का ले जाएंगे ताकि वोट इनकी कहीं खिसके नहीं और लोग एक विरोध ना कर सकें, क्योंकि एम्स के मुद्दे पे जो इनका विरोध होना था उस मुद्दे को दबा सके। कैसे देखा हमने एम्स का शिलान्यास कर दिया।
तो ये हर बार चुनाव में किसी तरीके का लॉलीपॉप आता है, जब किसान आंदोलन हो बैठे जैसे चुनाव आएगा हम लोग उसकी बात को मान लेंगे, तो एक ये वोट बैंक बनानी पूरी राजनीति का जरिया बन गया ये तमाम।
नहीं मोहन जी, मैं एक चीज मानना चाहता हूँ, अब बनवारी लाल जी पे आरोप लगे हैं ना, अगर बनवारी लाल जी उस दिन प्रधानमंत्री के साथ मंच साझा करते हैं, अगर हमारे सांसद के साथ, मुख्यमंत्री के साथ मंच साझा करते हैं, तो उसे साफ स्पष्ट हो जाएगा, लोगों के इलाके की जनता को पता चल जाएगा कि ये जो बड़े नेता हैं वो इस घोटाले में संलिप्त है। और अगर वो घोटालों के खिलाफ हैं, इस तरह के नेताओं के खिलाफ हैं, तो वो उस मंच के ऊपर उनको मंच साझा वो नहीं करने देंगे और ना उस पत्थर के शिलान्यास पर उनका नाम होगा। उससे साफ पता चल जाएगा और इनकी जो मंशा है वो किस तरह की रही है और किस तरह से चाह रहे हैं गलबैया।
तो
अगर वो करते हैं हमारे मंत्री बनवारी लाल जी के साथ, तो उससे स्पष्ट हो जाएगा कि हमारे सांसद की क्या मंशा है, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री की क्या मंशा है, उसमें कहने की क्या बात है।
नहीं, उस पे मैं बात करूंगा, लेकिन विजिलेंस की जांच के ऑर्डर हो गए नगर परिषद को लेके भी कि लगातार बॉबी राव जी उठाते रहे, केशव चौधरी उठाते रहे, आप भी लगातार चैनल पे उठाते रहे कि भ्रष्टाचार है कई सारे मुद्दों में। तो क्या लगता है अगर नगर परिषद की भी जांच खुलेगी तो बड़ा मामला निकलेगा?
नहीं मोहन जी, मुद्दे उठाना मैं बधाई देता हूं, जो भी इस तरह के मुद्दे उठाते हैं, चाहे हमारे प्रवीण भाई को भी है, चाहे केशव जी हैं और अन्य जो भी हैं, मुद्दे तो हम उठा देते हैं, हम सामने तथ्य भी ला देते हैं, पर मैं वही कह रहा हूं ना, मैं उसका रिजल्ट क्या निकल रहा है।
नहीं, भ्रष्टाचार का तो देखिए बॉबी राव को श्रेय जाता है, खुद कैप्टन साहब कह चुके हैं, पूर्व वित्त मंत्री कह चुके हैं, आपका नाम लिया वित्त मंत्री ने, बॉबी राव ने मामला उठाया उसकी वजह से खुला है, और ये बधाई के पात्र हैं कि इन्होंने एक ईमानदारी दिखाई है, इतना बड़ा मुद्दा उठाया, दब भी सकता था, सर्दी भी हो सकती थी,
मैं एक आपको ग्रीवेंस कमेटी के जो हमारे यहाँ जो मंत्री यहाँ rewari ग्रीवेंस कमेटी की मीटिंग लेने आते थे, उन्होंने खुद इस मुद्दे को उठाया कि नगर परिषद में भ्रष्टाचार है, कितना लंबा समय हो गया पता ही आज तक उस पर क्या एक्शन हुआ।
लेकिन वो मामला दब गया था।
इसी तरह ये बनवारी लाल जी का घोटाला दब जाएगा, कुछ नए नए मुद्दों पे दबा देंगे एम्स पे, फिर चुनाव आ जाएंगे और ये जांच की लिपापोती हो जाएगी, चुनाव का समय निकल जाएगा, लोग बेवकूफ बन के रह जाएंगे, ठग ऐसा महसूस करेंगे।
लेकिन केशव जी कह रहे हैं एम्स से दीपावली मनाएगा, हीरवाल में दीपावली बन जाएगी।
नहीं, मैं क्या यही तो कहना चाह रहा हूं।
मैं वही पूछ रहा हूँ, क्या वहां
अब ये लोगों का दिमाग डाइवर्ट करने का एक नया तरीका है। अगर लोगों को किसी मुद्दे से हटाना हो तो नए मुद्दे में उनको उलझा के रख दो आप।
आज
मैं आज तक एक भी स्टेटमेंट आई है हमारे सांसद साहब की, एक भी स्टेटमेंट आई है मुख्यमंत्री जी की, क्या इस मुद्दे के ऊपर स्टेज के ऊपर आने के बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे? अगर वो कहेंगे कि हमारा मंत्री भ्रष्टाचारी था, हम उसको हटा रहे हैं, आज तक संज्ञान लिया? सबसे पहले तो नैतिकता के नाते बनवारी लाल जी को खुद इस्तीफा देना चाहिए था, और अगर वो इस्तीफा नहीं दे रहे हैं तो पार्टी का नैतिक कर्तव्य था उनको वो तुरंत बर्खास्त करे, जब तक जांच पूरी ना हो तब तक वो बर्खास्त रहे, मगर किया नहीं किया। अगर विपक्ष का कोई एमएलए या पूर्व की सरकार में कोई एक्स एमएलए या मंत्री या एमएलए रहा होता, उसकी कोई किसी तरह का कोई घोटाले में झूठा भी नाम अगर आ जाता ना, तो इतना हा हुल्लड़ और बवाल मचा दिया जाता आज तक मीडिया चैनल वाले और जितने ये पार्टी के प्रवक्ता बन रहे हैं और जो पार्टी के जो मैं क्या कहता हूं मंद बुद्धि जो भक्त बन रहे हैं, अच्छी बुद्धि वाले तो बोल रहे हैं, कैमरे पे आ रहे हैं, पर जो छुप रहे हैं ना, जो मंद बुद्धि भक्त हैं, वो केवल अपने लॉलीपॉप, अपनी स्वार्थ की राजनीति के चक्कर में नहीं बोल पा रहे हैं। वो लोग अब तक इतना शोर मचा देते दूसरों के मुद्दे के ऊपर, पर इस पे सब चुप है।
देखिए समय का अभाव है, बॉबी जी कुछ कहना चाह रहे हैं। बॉबी जी, हम ये कह रहे हैं कल जन्मदिन था, राव जी ने काफी सारी स्पीच दी, अर्थव्यवस्था पे बोले, क्या उन्होंने मीडिया से बात की या फिर कार्यकर्ताओं से पूछे भी इस देश की अर्थव्यवस्था इतनी बढ़िया चल रही है तो आप लोगों का क्या हाल है? कार्यकर्ता बता देते ना अंदर खाते क्या स्थिति है, कि जेब में कितना पैसा है कितना पैसा नहीं है। भाई ये थोड़ा ना मैं माइक उठाया और आप अपनी बात कहो, मंच पे आओ, आम आदमी कोई सवाल कर नहीं सकता। सबसे बड़ा सवाल ये है कि मीडिया को जवाब दे, लोगों से पूछे भाई तुम्हारा क्या हाल है। कार्यकर्ताओं की तो हालत बड़ी खस्ता है सबकी।
MOHANLAL जी, कल समय का अभाव था। दूसरी बात, जो राव साहब ने कल अपनी स्पीच दी थी आपने सुनी ही नहीं। उनने विस्तार पूर्वक बताया था कि पिछले 6 साल के अंदर जीडीपी की क्या पोजीशन थी हिंदुस्तान की और कहां से हम कहां पहुंच गए हैं। पहले
कर्जा नहीं बताया उन्होंने,
परवीन जी एक नहीं बनाया,
कोविड के अंदर सब कुछ बताया।
कर्जा नहीं बताया, कर्जा नहीं बताया उन्होंने देश पे कि कितना बढ़ गया।
अरे सुनिए MOHANLAL जी सुनिए, उनने बताया कि कोविड के अंदर जहां और दूसरे देशों की जो जीडीपी थी वो 2% 1.5% चल रही थी, हमारे 6% का विकास हुआ। फिर दूसरी बात, जो दूसरे देश है MOHANLAL जी, उनकी जनसंख्या जो सबसे बड़ा देश है, उसके बाद आता है अमेरिका, उसकी 40 करोड़ है, बाकी सब 2 करोड़ 5 करोड़ 7 करोड़ है। हमारे देश की 140 करोड़ जनसंख्या है। 140 करोड़ लोगों को संभालना ये अपने आप में एक बहुत भारी चुनौती थी। और इस चुनौती को भी झेलते हुए कि 140 करोड़ का वैक्सीनेशन करना लोगों का, ये एक बहुत भारी चुनौती थी। सभी लोगों का वैक्सीनेशन किया गया, कितना भारी पैसा लगा, कितना भारी इंफ्रास्ट्रक्चर का इंतजाम हुआ, डॉक्टर्स ये आप लगाओ, आप पाइपलाइन में रखो सब कुछ। तो आप ये देखिए
अरे भाई वो भी राव जी, मैं जो लॉजिकली बात करता हूँ, भाई आप 50 आदमी का प्रोग्राम करोगे आपको 1000 लगाना पड़ेगा, 2000 का करोगे 50 आदमी काम करेंगे, ये कोई बात नहीं है। आबादी ज्यादा है तो काम करने वाले भी तो ज्यादा है, हमारे अधिकारी भी तो ज्यादा है, डॉक्टर ज्यादा होने चाहिए, कर्मचारी ज्यादा होने चाहिए।
कहाँ है ज्यादा
भाई आज भी ये देखिए ना, पुलिस में, HARYANA पुलिस में कितने आदमी में एक पुलिसकर्मी है, आप बता दो।
हमारे यहाँ पे टेक्निकल चिकित्सकों की कमी है। MOHANLAL जी, मैं आपकी इसी बात पे आ रहा हूँ। विदेशों में 20 आदमी, 25 आदमी, 50 आदमी पे एक डॉक्टर है। हिंदुस्तान के अंदर 500 आदमी पे एक डॉक्टर है।
तो किसकी कमी है?
आप लगा,
मैं वो बोलता हूँ किसकी कमी है।
अरे कमी क्या, पिछले 10 साल के अंदर हिंदुस्तान के अंदर कम से 100 से ज्यादा मेडिकल कॉलेज खोल दिए गए हैं। जितने मेडिकल कॉलेज थी उनकी सीटें डबल कर दी गई हैं। सरकार प्रयास जारी रख रहा है। 5 या 7 साल में आप चाहो कि 5 या 7 साल के अंदर इनके आपको बिल्कुल नतीजे सामने आए, समय तो लगता है कुछ 10 साल, 12 साल, 15।
100 मेडिकल कॉलेज खोल दिए गए हैं हिंदुस्तान में, 100 मेडिकल कॉलेज खोल दिए।
पढ़े कितने हैं उनमें से, चालू कितने हुए हैं?
हाँ बिल्कुल खोल दिए गए।
हमारे रोहतक के सांसद की एक स्टेटमेंट आ रही थी न्यूज चैनल पे, उनको खुद को नहीं पता HARYANA में कितने मेडिकल कॉलेज हुए और चालू कितने हैं, वो बोल नहीं पाए।
MOHANLAL जी, मैं जी सांसद की बात नहीं कर रहा, मैं आपके चैनल पे जो बोल रहा हूँ
मेरे पास वीडियो है उसकी। खाली शिलान्यास करने से चीजें नहीं बन जाती है।
नहीं देखिए ये डिबेट है ना, ये डिबेट देखिए, ये डिबेट कहीं और चली जाएगी।
एम्स का शिलान्यास हो गया, एम्स बन नहीं गया।
ये विषय मेरा विरोध का नहीं है, विषय मेरा सीधा सहकारिता विभाग का है, प्रचार प्रसार करना नहीं है। ये जुबान है, बिना हार्ड मास की चलती है, कुछ भी आप बोल जाओ जो मन में आए, कोई रोकने वाला नहीं है, ना कोई विश्लेषण करता है, ना कोई उस पर आकलन करता है।
MOHANLAL जी, मैं कुछ नगर पालिका बोलना चाहूंगा, मैं थोड़ा नगर पालिका के बारे में जो विनय भाई कह रहे थे बोलना चाहूंगा।
जो ऑथेंटिक बात है,
ओम प्रकाश जी के पास शिकायत गई थी, उनने कहा था, उनने ये निश्चित तौर पे कहा था कि जितना भ्रष्टाचार जितना नगर पालिका मैंने नहीं देखा। मगर क्या था कि अब यहाँ के लोगों को भी कमी है, पार्षदों की भी कमी है। भाई किसी ने प्रॉपर कंप्लेन, आप बोलते रहे, किसी ने प्रॉपर कंप्लेन फाइल ही नहीं करी, ना किसी मुख्यमंत्री को शिकायत भेजी, ना किसी लोकल बॉडी के को शिकायत भेजी। मैंने एक प्रॉपर चैनल पे, मेरे को जब मेरे संज्ञान में आया, मैंने सबसे पहले उठाया उसका, मैंने अपने प्रयास से, मेरे साथ कोई नेता, कोई अभिनेता, कोई मंत्री, बीजेपी का कोई नहीं था। मैंने अपने प्रयास से प्रॉपर जगह उसकी दरखास्त मैंने लगाई और दरखास्त को फॉलोअप किया। दरखास्त का फॉलोअप होने के बाद
जी बिल्कुल, आपकी बात पे इसमें कोई दोराय नहीं है, इसमें भी आपका रोल है, आपने शिकायत की है, विजिलेंस जांच के ऑर्डर हुए हैं, लेकिन उसमें भी इस्तीफा कब होगा, कब पूरी जांच क्या निकल के आएगा?
अरे
उनका नगर परिषद से क्या रोल है भाई?
लोग
भाई चेयरपर्सन जिम्मेदार है, नगर परिषद में हस्बैंड या उनके ससुर जी का आप जिक्र कर रहे हैं, उनका क्या रोल है?
हाँ जी MOHANLAL जी, हो क्या रहा है कि हमारे यहाँ पे औरतों को आगे करके पीछे से चोरी करते हैं। नगर पालिका में उनके हस्बैंड कार में बैठ के आते हैं रोज, आज शाम को ही बैठ के आए थे, किस कैपेसिटी से बैठ के आ रहे हैं? अच्छा, नगर पालिका के अधिकारी देखो, एक ईओ वो बोल नहीं सकता कि भाई ये कार हमने चेयरमैन के लिए दे रखी है, तू किस लिए बैठ के आ रहा है, ना वो पार्षद। आप विनय भाई से पूछ लो, क्या नगर पालिका के चेयरमैन का हस्बैंड कार में आ सकता है? क्या वो उसके दफ्तर इस्तेमाल कर सकता है? ये तो पार्षद महोदय बता देंगे आपको खुद।
प्रवीण भाई वो खुद मीटिंग में भी बैठता है, चेयरमैन के कमरे में भी सारे दिन वही बैठता है और गाड़ी का भी इस्तेमाल करता है। पर ये हो किसकी सह पे रहा है?
तो क्या वो
सुनो, भारतीय जनता पार्टी की टिकट पे चुनाव हुए, भारतीय जनता पार्टी की चेयरमैन है, सिंबल पे चुनाव लड़ा है और आशीर्वाद यहाँ के बड़े बड़े नेताओं को उनका प्राप्त है। क्या उनको मीडिया चैनल से दिखाई नहीं देता?
किसी का नहीं है, किसी का नहीं है, किसी का नहीं है।
लोगों की कंप्लेन उनको नहीं दिखती? प्रॉपर्टी आईडी के घोटाले कितने बड़े हैं। सांसद साहब ने आज तक एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा अगर हमारे मंत्री जी ने कहा एक ग्रीवेंस कमेटी की मीटिंग में आरोप लगाए थे, मैं उनकी जांच कराऊंगा, कभी भी कहा है क्या आज तक के लिए?
बिल्कुल कह रहे हैं आप।
बताओ आप मुझे कब कहा हो? एक आप मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाइए जिसमें सांसद जी ने कहा हो अगर हम ग्रीवेंस कमेटी में जो आरोप लगे उसकी मीटिंग कराएंगे।
भाई मंत्री जी ने ये कहा था घोटाला
क्या ग्रीवेंस कमेटी के मिनिस्टर ने अगर कोई आप बयान दे दिया है आप मीटिंग के अंदर, तो क्या उसकी कोई वैल्यू नहीं है? क्या उसके लिए लिखित कंप्लेंट ही जरूरी होती है क्या? मैं ये पूछना चाह रहा हूं, अगर आम आदमी कंप्लेंट करेगा तो ही इंक्वायरी होगी।
बिल्कुल वैल्यू है। मैं विनय भाई मैं आपसे उसी बात पे आ रहा हूं। ये इतने धूर्त लोग हैं कि ये लोग अपनी लाइजनिंग रखते हैं। नगर पालिका चेयरमैन के हस्बैंड और उसके ससुर श्री हरिंदर जी, बड़े जागीरदार हरिंदर जी, छोटे जागीरदार बलजीत जी, ये लाइजनिंग करके लोगों को पाँव पकड़ते घूमते जी, दबा लेना, हमने गलती कर दी, हमसे नहीं होगी, आगे से नहीं होगा। और बगल में सर, मुंह में राम, बगल में छुरी, सामने माफी मांगते घूमते, पीछे चोरी करते। आज भी बड़ी बेशर्मी से जांच चल रही है, बड़ी बेशर्मी से। चेयरमैन नगर पालिका नहीं, नगर परिषद नहीं आ रही है, उसका हस्बैंड छोटा जागीरदार बलजीत सिंह वो रोज गाड़ी में बेशर्मी से, बेहाई से बैठ के आता है। और मैं आपको एक बात बताऊं, नगर शहर में सफाई कर्मचारी आप मोहल्ले में गांव नहीं जाएंगे, इनके घर के अंदर परमानेंट 4 सफाई कर्मचारी बैठे हैं, परमानेंट चार सफाई कर्मचारी है। पोछा लगाओ, लान में पानी दो, साफ सफाई करो।
हाँ, तो अब देख लो ना, पीएम आ रहे हैं, साफ सफाई हो रही है। क्या ये साफ सफाई सीएम पीएम के लिए ही होगी, आम आदमी के लिए नहीं होगी? बाजार की क्या दुर्दशा है, शहर की क्या दुर्दशा है, आम आदमी के लिए नहीं है।
MOHANLAL जी, मैं एक टिप्पणी करना चाहूंगा।
जनता टैक्स हार्ड कमा करके, हार्ड घस के टैक्स देती है सरकार को, क्या उन्हीं के लिए दे रही है?
MOHANLAL जी, मैं टिप्पणी करना चाहूंगा। ये साफ सफाई, फिलहाल इस साफ सफाई में प्रशासन, ऊपर के अधिकारी, क्योंकि प्रधानमंत्री आ रहा है, इन्वॉल्व है, साफ सफाई हो रही है। 7 दिन के बाद यही चेयरमैन अपने मुंह से चिल्लाएगी कि मैंने शहर कितना साफ कर दिया। अरे तूने 3 साल में सत्यानाश उठा दिया, एक तसला तूने कोई पॉलिथीन या कचरा नहीं उठाया। आज वो भी इसका सही कोशिश करेगी। उसका जो वो डकैत हस्बैंड है, छोटा जागीरदार, वो भी सही कोशिश करेगा कि हमने शहर चमका दिया। मगर शहर वाले सब जानते हैं अब कि ये कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। मैं तो आपके चैनल पे कह रहा हूं, मेरे तो पार्टी के हो,
हालत कुल मिलाकर के खराब है। आप कहते हो जांच होगी, देखना है कब तक होगी, क्योंकि आज तो ये सबसे बड़ा डाका किसने डाला है, कौन ज्यादा से ज्यादा कर सकता है घोटाला, इसका कंपटीशन चल रहा है और उसी में कहीं ना कहीं इनाम भी दिया जाता है।
जांच चल रही है।
केशव जी फिर हंस रहे हैं चलते चलते। केशव जी, आपके लड्डू कब बट रहे हैं ये बता दीजिए बस, कि बटेंगे नहीं बटेंगे, कहीं अलाउंस होकर के रह जाए, कहीं मतलब क्या
MOHANLAL जी, मैं आपसे, MOHANLAL जी फिर दोबारा आपसे बता रहा हूँ।
क्यों फिर आपकी दिवाली कहीं रह जाए ना। आपको तो आज हर काम में दिवाली दिखती है, एक एक मिनट में दिवाली को तो ऐसे कहते हैं जैसे दिवाली मनाना आसान हो गया।
अरे MOHANLAL जी, आप MOHANLAL जी,
अरे जिसके घर में दिवाली मनती है, दिए का तेल नहीं है, लोग तेल चोरी कर रहे हैं इस देश में।
MOHANLAL जी, MOHANLAL जी,
80 करोड़ लोगों को 5 किलो गेहूं देना पड़ रहा है। आप दिवाली के गुण गाते हो, दिवाली पैसे वाले की गरीब की rewari बेचारे की।
MOHANLAL जी, पहले तो आपको बता दूं, आप सुन लीजिएगा मेरी बात। 80 करोड़ जनता को ये नरेंद्र मोदी जी की स्कीम है। और MOHANLAL जी, आप विश्वसनीय चैनल चलाते हैं आप rewari में, आप पूरे इलाके का सर्वे कर लीजिए, गरीब आंचल का सर्वे कर लीजिए आप। गरीब जनता नरेंद्र मोदी जी की जो योजनाएं हैं, गेहूं जो उनको मिल रहा है, जो राशन को मिल रहा है, उसे खुशी है कि नहीं है?
वो वोटर है, वो वोटर है, 5 किलो गेहूं में वोट देते हैं, वो लाभार्थी हैं।
नंबर दो। अब MOHANLAL जी आप सुन लीजिए मेरी, आप MOHANLAL जी आप सुन लीजिए। आप देखिए, आप बहुत बढ़िया एंकर हैं, इस बात के अंदर कोई दो राय नहीं है, क्योंकि आप बाल की खाल खींचने में आप माहिर हैं, बहुत अच्छे एंकर हैं आप।
अरे तो उनका रोजगार दो ना, उनका भविष्य बनाओ। 5 किलो गेहूं दिया तो कैसी बात कर रहे हैं आप?
अरे MOHANLAL जी, अभी MOHANLAL जी, अरे मेरे MOHANLAL जी आप सुन तो लीजिए आप।
फिर काहे की अर्थव्यवस्था, हम तीसरी अर्थव्यवस्था बनते अपनी 5 किलो गेहूं देने पड़ रहे हैं।
MOHANLAL जी आप सुन लीजिए, आप सुन लीजिए।
तो अगर आपके पास 5-7 सूट है बढ़िया बढ़िया, फिर भी आप बॉबी राव से मांग के ले जा रहे हैं शादी में जाने के लिए, 5-7 सूट है।
अरे MOHANLAL जी आप मेरी सुन, आप देश की अर्थव्यवस्था देखिए, आप कौन से लेकर कौन से अर्थव्यवस्था को 5वें नंबर पर इस समय पूरे देश को खड़ा कर दिया है, उसके बारे में कभी आप चर्चा नहीं करते हैं MOHANLAL जी, उसके बारे में आप कभी,
कर्जा, अरे तो कर्जा कितना हो गया, कर्जा कितना हो गया देश पे? कर्जा ला ला करके आप बाजार से कर्जा ला ला के घर में अलमारी, फ्रिज, कूलर लाएंगे, पूरे परिवार को अच्छा लगेंगे।
आप MOHANLAL, अच्छा सुनिए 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 MOHANLAL जी, और सुनिए MOHANLAL जी, और सुनिए आप, और सुनिए आप।
लेकिन सवाल तो जब उठेगा ना जब कर्जा चुकाना करने की बारी आएगी।
16 तारीख बाद मेरा आपसे एक नम्र निवेदन है, 16 तारीख बाद आप शहर में, जो अपना लोकल शहर है, एक बार आप सुन तो MOHANLAL जी प्लीज, मैं ज्यादा समझ लूंगा, एक बार शहर में आप घूम कर जरूर देखिएगा कि एम्स आने से हमारे यहाँ के 10,000 लोगों को, मैं गारंटी देता हूँ MOHANLAL जी, 10,000 लोगों को यहाँ का रोजगार मिलेगा MOHANLAL जी, रोजगार।
तो आप लड्डू की बात करो, छोड़ो छोड़ो, आप लड्डू बताओ। भाई सवाल ये लड्डू गुम ना हो जाए, वैसे भी लड्डू गुम ना हो जाए आपके।
एक एम्स की योजना आना हमारे क्षेत्र के लिए एक बहुत बड़ी योजना है। तो मैं HARYANA के यशस्वी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी का और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, और जिन्होंने भी एम्स लाने में, खासकर संघर्ष समिति का, ये नहीं कि संघर्ष समिति को भूल जाएंगे हम, खासकर संघर्ष समिति का, और जो भी इसको एम्स का यहाँ लाया है, मैं उसका तहे दिल से,
चलिए मेन टॉपिक के, अरे मेन टॉपिक पे आइए ना। लड्डू का क्या हुआ? आप लड्डू घुमा देते हो बार बार।
अरे MOHANLAL जी वही तो कह रहा हूं आपसे, मैं लड्डू की बात करता हूं तो आप अर्थव्यवस्था की बात करते हैं। आप सुनिएगा, दोबारा आपके चैनल से बता रहा हूं कि 15 तारीख को हमारे, आपको बता दूं, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जो कि 73 वर्ष के होने जा रहे हैं, 73 वर्ष के हो चुके हैं, 730 किलो लड्डू HARYANA के अंदर, rewari के अंदर एम्स बनने की खुशी में 700 किलो
बजट भी बता दो, बजट भी बता दो, कितना बजट है 730 किलो का।
बजट है। अरे MOHANLAL जी बजट क्या बताना है उसका, लड्डुओं का बजट बताता है क्या?
अच्छा इसके बाद, अरे इसके मतलब आप लोगों के पास मोटी कमाई हो गई, अरे आप लोगों के पास मोटी कमाई आने लग गई ना भाई।
अरे MOHANLAL जी, अरे MOHANLAL जी ये क्या मैं कह रहा हूँ, अरे MOHANLAL जी एक एक गरीब आदमी जहां पे एम्स बन रहा है उस गांव को आप दौरा करके देखिए, वो लोग कितने खुश हैं, उनसे पूछिए आप।
मेरी तो 1 किलो खरीदने की आसन नहीं है।
आप क्या बात करते हैं MOHANLAL जी, मैं कह रहा हूँ लड्डू की बात करते हैं। पूरे rewari शहर को, जो भी इसके अंदर थोड़ा भी योगदान रखना चाहता हो, पूरे शहर को लड्डू बांटने चाहिए MOHANLAL जी, पूरे शहर को लड्डू बांटने चाहिए। एम्स का हमारा rewari शहर के अंदर आना एक बहुत बड़ा चमत्कार है MOHANLAL जी।
बन गया एम्स, लट्टू बट गए, ठीक है। विनय जी चलते चलते आप भी 10 सेकंड।
बिल्कुल, मैं केशव जी की बात से सहमत हूँ। जहां एम्स बढ़ रहा है वहां के आसपास के गांव के लोग बड़े खुश हैं, क्योंकि लंबे संघर्ष के बाद उनकी जीत हुई है। और ये जो दिखावटी आंसू जो नेता बना रहे हैं, एम्स का श्रेय लेने की अब जो इनकी होड़ लगी हुई है, काश ये होड़ लेने वाली श्रेय एम्स के संघर्ष में उस समय शामिल होकर इन्होंने होड़ दिखाई होती, उन एम्स संघर्ष समिति के साथ मिलकर इन्होंने इस बात की होड़ की होती और हम आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं, तो एम्स बहुत पहले बन जाता। पर चलो, देर आए दुरुस्त आए, चुनाव के समय ही ये लॉलीपॉप दे रहे हैं, तो मैं भगवान से दुआ करूंगा एम्स केवल इस चुनाव तक का मुद्दा बन के ना रह जाए, आगे भी एम्स बन के पूरा और लोगों को इसकी सुविधा मिले, खाली खेत में खाट में बैठकर उनका इलाज ना हो, या कहीं सरकार की ऑनलाइन पॉलिसी की तरह ऑनलाइन कागजों में इलाज ना हो जाए।
हाँ बने
ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं, अगर जिस तरह एक फोन नंबर पे सैकड़ों आयुष्मान लाभार्थियों के उनको इलाज हो गया है, एक दो मोटरसाइकिल के नंबर पे जिस तरह करोड़ों रुपए की मिट्टी ढोली गई यूपी के अंदर, जो विकास कार्य उनके अंदर जो रजिस्ट्रेशन है मोटरसाइकिल का और मिट्टी ढोने में उनका नाम लिखा गया है, तो इस तरह का ये जो दिखावा है ये ऑनलाइन ही बढ़ के ना रह जाए और लोगों को जो अफसोस हो इस बात का, और जो हमारा चुनाव में वोट ले लिया गया और फिर हम ठगे से महसूस कर रहे हैं और अगले चुनाव तक ये मुद्दा जिंदा ना रहे, उसके लिए मैं
ऑनलाइन। चलिए चलते चलते समय बड़ा वीडियो हो गया है, वो भी राव जी, दोनों मामले में आपकी तरफ से पहल की गई है भ्रष्टाचार के खिलाफ, घोटाले आपने उजागर किए हैं। दिल से बताइए, क्या इलाके को न्याय मिलेगा? इन दोनों में जांच निष्पक्ष होगी, पीएम तक मामला जाएगा, बाकी कार्रवाई होगी या फिर लॉलीपॉप हो जाएगा? सीधा शॉर्टकट कम शब्दों में।
100% न्याय मिलेगा। MOHANLAL जी, मैं शिकायत करता हूं, मैं अपनी आखिरी सांस तक ये लड़ाई लड़ूंगा और इनको अंदर करवाऊंगा। मैं पीछे हटने वाला नहीं हूँ।
कहीं ऐसा नहीं हो HR news पे फिर आपको आगे कहना पड़े भाई मैं हार गया, क्योंकि लोग हिम्मत जल्दी हार जाते हैं।
नहीं नहीं नहीं, MOHANLAL जी, मैं हिम्मत नहीं हारूंगा। मैं कोई हिम्मत हारने वाला आदमी नहीं हूं। मैं 3 साल लड़ा हूं जब बनवारी लाल के खिलाफ, तो मैं उसको बिल्कुल, आप देख लो, 18 अब तक कुल मिला के 18 आदमी अंदर हो गए, अब अफसर अंदर करवाए मैंने। और रहा नगर पालिका, मैं निश्चित तौर पे कह रहा हूं, मैंने आपको नहीं करता,
चलिए ठीक है, तमाम आप लोग राजनीति वो वक्त बताएगा।
राजनीतिक दबाव भी आ सकता है, कहीं से प्रलोभन भी आ सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं दबूंगा।
चलिए तमाम,
हाँ, बहुत सी चीजें होती है राजनीति में।
विनय भाई नहीं, विनय भाई, जब मैं अब तक नहीं दबा तो आप कैसे आप ये संज्ञान ले रहे हैं कि मैं दब जाऊंगा? और आप तो मेरे मित्र जानकार रहे हैं।
कई बार ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है ना, देखिए कई चीज टूट जाती है, उसको तोड़ने का तरीका है।
क्यों अच्छे अच्छे नेता, पूर्व मंत्री, सांसद, विधायक दब रहे हैं, तो इसलिए कह रहा हूं ना मैं, आम आदमी आप मेरी
<laughs>
विनय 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 भाई,
तरह, आप तो आवाज उठा रहे हैं, पर ऊपर से पता नहीं कैसा क्या कब दबाव आ जाए, कहाँ दबना पड़ जाए। केशव जी दब गए हमारे, पहले सांसद के खिलाफ बोलते थे, उनके पक्ष में इनका जो हृदय परिवर्तन हो गया।
विनय भाई, विनय भाई, आप विनय भाई, विनय भाई, आप मुझे बहुत पुराने जानते हैं, बहुत पुराने जानते हैं, मैं कभी दब के नहीं रहता मैं।
चलिए चलिए लंबा हो जाएगा। आप तमाम लोग जुड़े, देखिए बात ठीक है, खुशी की बात है, देखिए, बात खुशी की है, एम्स का शिलान्यास हो रहा है, नो डाउट, लेकिन जमीनी स्तर पे बनकर के तैयार होगा, लोगों को इलाज होगा तो ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन रोला मचाने से बेहतर है कि पहले चीज को अपने सिरे चढ़ने दे, गांव को बसने दे। गांव बसेगा तो लोग अपने आप वहां व्यापार भी करेंगे, तमाम चीजें करेंगी, तो एम्स बनेगा तो जाकर के कुछ फायदा होगा। लेकिन जो हवा क्रिएट किया जा रहा है, बनाया जा रहा है एम्स को, दीपावली, होली, पता नहीं क्या क्या हम लोग बना रहे हैं। ये चुनाव है 2024 का, उसके बाद ठंडे बस्ते में ना पड़ जाए, डर यही सता रहा है, क्योंकि आया राम गया राम ना हो जाए। तो तमाम आप लोग मेरे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। घोटाले पे हमने बात की, एम्स पे बात की, और लगातार इसी तरीके से अपडेट हम लेते रहेंगे और वो भी देंगे। फिलहाल इतना ही, आप जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद आप।